गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं समभारिक या ISOBARS. पिछले लेक्चर में हम लोग समस्थानिक पढ़ चुके हैं और आज हम लोग देखेंगे समभारिक या ISOBARS किसे कहते हैं। तो पहले देखते हैं समभारिक क्या होते हैं। <clears throat> इनकी परिभाषा, समान द्रव्यमान संख्या परंतु भिन्न भिन्न परमाणु क्रमांक के परमाणुओं को समभारिक कहते हैं। तो समभारिक में क्या होता है कि परमाणु क्रमांक अलग-अलग होता है लेकिन द्रव्यमान संख्या क्या होती है, समान होती है। द्रव्यमान संख्या समान होते हैं और परमाणु क्रमांक अलग होता है। तो परमाणु क्रमांक अलग होने का तात्पर्य है कि परमाणु ही अलग-अलग होते हैं, एक ही परमाणु नहीं होते हैं। तो इसमें देखते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, उदाहरण इसका या एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे हाइड्रोजन का समस्थानिक है वन एस थ्री ट्राइटियम और हीलियम का समस्थानिक है one three two H E three. अब देखिए ये जो होता है इसको परमाणु क्रमांक कहते हैं, परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक कहते हैं। अब परमाणु क्रमांक क्या होता है या परमाणु क्रमांक किसे कहते हैं, इसको हम लोग पीछे लेक्चर में हमने वीडियो अपलोड कर दिया है, देख लीजिएगा कि परमाणु क्रमांक क्या होता है। और इसको कहते हैं द्रव्यमान संख्या या मास नंबर, द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या। परमाणु क्रमांक को इंग्लिश में कहते हैं एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर, और द्रव्यमान संख्या को कहते हैं mass number, mass number, number mass, mass number. यानी जो समभारिक होते हैं उनका एटॉमिक नंबर जो होता है वो डिफरेंट होता है और मास नंबर जो होता है वो सेम होता है। तो अगर कोई परमाणु ऐसे हैं जिनका परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर अगर अलग-अलग है और मास नंबर सेम है, यानी द्रव्यमान संख्या सेम सेम है और परमाणु क्रमांक अलग-अलग है, तो ऐसे परमाणु जो होते हैं वो समस्थ समभारिक कहलाते हैं। तो समभारिक में क्लियर हो गया कि समान द्रव्यमान संख्या, तो देखिए द्रव्यमान संख्या दोनों का समान है परंतु भिन्न भिन्न परमाणु क्रमांक। तो देखिए दोनों के परमाणु क्रमांक क्या हैं, भिन्न भिन्न हैं, तो ये परमाणु जो होते हैं ये समभारिक कहलाएंगे। तो क्लियर हो गया कि समान परम <clears throat> समान द्रव्यमान संख्या परंतु भिन्न भिन्न परमाणु क्रमांक वाले परमाणु जो होते हैं वो समभारिक या ISOBARS कहलाते हैं। ये तो उदा-, एक एग्जाम्पल हो गया। इसी तरह से हम लोग अगला एग्जाम्पल देखते हैं समभारिक का।
आर्गन है परमाणु क्रमांक 18, द्रव्यमान संख्या 40, और कैल्शियम है परमाणु क्रमांक 20, द्रव्यमान संख्या 40। अब देखिए दोनों, एक आर्गन है और ये कैल्शियम है, दोनों परमाणु तो अलग अलग हैं, लेकिन इसका परमाणु क्रमांक देखिए और इसका परमाणु क्रमांक, दोनों के परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर दोनों के अलग अलग हैं, लेकिन मास नंबर दोनों के सेम सेम है, यानी द्रव्यमान संख्या दोनों का, इसका भी और इसका, दोनों का द्रव्यमान संख्या समान है, तो ये भी परमाणु क्या हैं, समभारिक कहलाएंगे। तो समभारिक हो गए क्या कि समान द्रव्यमान संख्या जिनके हो, द्रव्यमान संख्या समान हो और परमाणु क्रमांक अलग-अलग हो तो समभारिक कहलाते हैं। तो ये आर्गन और कैल्शियम 18 40 और कैल्शियम 20 40, ये दोनों जो है समभारिक हैं। अब इसी तरह से हम लोग अगला एग्जाम्पल देखते हैं समभारिक का। कार्बन 6 14 और नाइट्रोजन 7 14। अब देखिए दोनों में <clears throat> 14, थोड़ा साफ लिख दिया है 14। अब देखिए ये कार्बन है और ये नाइट्रोजन है। अब दोनों के परमाणु क्रमांक क्या है, भिन्न भिन्न है, मतलब अलग अलग हैं, लेकिन द्रव्यमान संख्या यानी मास नंबर दोनों का सेम है, तो ये भी दोनों परमाणु जो होते हैं वो समभारिक कहलाएंगे। तो समभारिक ये भी हो गए। इसी तरह से हम लोग अगला एग्जाम्पल समभारिक का देखते हैं। आयरन है जिसको हम लोग एफ ई से डिनोट करते हैं, इसका परमाणु क्रमांक 26, द्रव्यमान संख्या है 58, अट्ठावन। इसी तरह से निकल है, निकल है, इसका परमाणु क्रमांक जो होता है वो 28 होता है और द्रव्यमान संख्या इसका भी अट्ठावन होता है। अब ये दोनों परमाणु में परमाणु क्रमांक दोनों के क्या हैं, अलग-अलग हैं, लेकिन द्रव्यमान संख्या इन दोनों के क्या हैं, सेम है, तो ये भी परमाणु क्या हो गए, समभारिक कहलाएंगे। क्योंकि समभारिक के लिए हमने पहले ही बता दिया कि द्रव्यमान संख्या समभारिकों का समान होता है और परमाणु क्रमांक क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, यानी अलग अलग होता है। तो आयरन और निकल ये दोनों जो है 26 58 और 28 58, देखिए दोनों के परमाणु द्रव्यमान संख्या सेम है और परमाणु क्रमांक अलग अलग हैं, तो ये भी परमाणु जो है समभारिक कहलाएंगे। तो हमने हाइड्रोजन और हीलियम को देखकर बताया समभारिक में, आर्गन कैल्शियम का उदाहरण दिया, कार्बन 14 और नाइट्रोजन 14 का उदाहरण दिया, इसी तरह से आयरन और निकल का भी उदाहरण हमने दिया समभारिक में। तो ये रहा समभारिक की परिभाषा और समभारिकों के उदाहरण।